गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Ssc का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चंस का कलेक्शन है जो आज तक Ssc के प्रीवियस सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं, जैसे कि SSC CGL, SSC MTS, CHSL और जो कि आने वाले एग्जाम जितने भी Ssc का एग्जाम है, जैसे अभी Ssc का नया कैलेंडर लॉन्च हुआ है तो Ssc का जो आने वाले सारे एग्जाम्स हैं या फिर रेलवे एग्जाम है या फिर कोई और भी दूसरे competitive exam जिसमें कि gk जीएस का पोर्शन है, उसके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बने रहिए हमारे साथ आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india पे। अगर अभी तक हम आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा कह रहा है, आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि व्यवसाय पर। देखिए जब वैदिक काल की हम लोग बात करते हैं तो वैदिक काल में जो वर्ण व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था का सिंपल सा मतलब आप कह सकते हैं कास्ट सिस्टम, ठीक है। तो ये जो कास्ट सिस्टम था वो मेनली व्यवसाय पर डिपेंड करता था, जो जो काम करता था उस काम के लिए उसको उस तरह के दर्जे में रखा जाता था। अगर हम बात यहीं पे वैदिक सभ्यता की कर लेते हैं तो वैदिक सभ्यता को दो पार्ट में बांटा गया था, एक था पूर्ण वैदिक काल और एक था उत्तर वैदिक काल, ठीक है। पूर्ण वैदिक काल की बात करते हैं तो पूर्ण वैदिक काल जो था 1500 से 1000 बीसी तक था, ठीक है। और उसके बाद जो उत्तर वैदिक काल था वो 1000 बीसी से लेके 600 बीसी तक था, ठीक है। और ये जो देखिए अगर बात करते हैं हम लोग वैदिक काल की तो इसी में क्या था, वेद था पढ़ना और ऋग्वेद था पढ़ना, जो कि ऋग्वेद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग ऋग्वेद की बात कर लेते हैं तो ऋग्वेद के ही नौवें मंडल में, ठीक है, कौन से मंडल में, नौवें मंडल में एक चीज़ मिलता है, क्या था, नौवें मंडल में उल्लेख मिलता है कि मेरा पिता वैद्य है और मेरी माता चक्की चलाने वाली है और मैं कवि हूँ। तो इससे पता चलता है कि वो जो वर्ण व्यवस्था था वो क्या था, व्यवसाय पर स्थित था, ना कि जन्म पर था, ठीक है। और ऋग्वेद में अगर हम बात करते हैं तो ऋग्वेद में टोटल कितने मंडल थे, दस मंडल था और दस सौ अट्ठाईस सूक्त थे, ठीक है। और ऋग्वेद से एक और चीज याद रखिएगा, इसी के ऋग्वेद के तृतीय मंडल में ही गायत्री मंत्र का वर्णन है, ठीक है। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है गायत्री मंत्र कौन से मंडल में है, तो ऋग्वेद के तृतीय मंडल में है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, फाह्यान किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय। वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। फाह्यान था कौन? अगर हम फाह्यान की बात कर लेते हैं तो फाह्यान कौन था, एक चीनी बौद्ध यात्री था। कौन था? चीनी बौद्ध यात्री था। और ये अगर हम बात करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय की, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के ही दरबार में कौन रहते थे? कालिदास रहते थे। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता था कि कालिदास किसके दरबार में रहते थे, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। अगर हम बात यहीं पे दूसरे ऑप्शन की कर लेते हैं, अगर समुद्रगुप्त की बात करते हैं तो इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है।
इसको साथ ही साथ कविराज भी कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है। अगर बात हम यहीं पे कुमारगुप्त की कर लेते हैं तो कुमारगुप्त से याद रखिएगा कि नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण इसी ने ही करवाया था। और कुमारगुप्त के समय ही सर्वाधिक गुप्तकालीन अभिलेख यानी 18 गुप्तकालीन अभिलेख प्राप्त हुए थे कुमारगुप्त के समय में। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, बारह मिहिर थे। इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एस्ट्रोनॉमर थे, यानी कि खगोल शास्त्री थे, ठीक है। और इनकी एक ग्रंथ भी आती थी, बारह मिहिर की एक ग्रंथ आई है जिसका नाम है बृहत बृहत संहिता, ठीक है। और एक और है पंच सिद्धांतिका, तो ये दोनों नाम याद रखिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है। अब बात करते हैं ये ढाई दिन का झोपड़ा था क्या, तो ये संस्कृत विद्यालय के स्थान पर बनाया गया था, ठीक है। और कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करते हैं तो ये क्या था, गुलाम वंश का संस्थापक था। गुलाम वंश को ही क्या बोला जाता है, दास वंश भी बोला जाता है। और इस कुतुबुद्दीन ऐबक को भी क्या बोला जाता था, लाख बख्श बोला जाता है, लाख बख्श या फिर पील बख्श। लाख बख्श का मतलब होता है लाखों का दान करने वाला, और पील बख्श का मतलब होता है हाथियों का दान करने वाला, ठीक है। साथ ही साथ कुतुबुद्दीन से एक चीज और याद रखिएगा, कुतुबुद्दीन ने भारत में प्रथम मस्जिद का निर्माण करवाया था जिसका नाम था कुब्बत उल इस्लाम, और ये करवाया कहाँ था, दिल्ली में। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा वह सुल्तान कौन था जिसने खिलाफ खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी की अगर बात करते हैं तो अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे में दिल्ली का दिल्ली की सत्ता पे बैठा था, मतलब दिल्ली का सुल्तान बना था। और साथ ही साथ इसने सुल्तान पद की स्वीकृति भी नहीं ली थी। और उसके साथ एक और चीज़ याद रखिएगा, खलीफा पद का और सुल्तान पद का स्वीकृति तो लिया ही नहीं था, और साथ ही साथ इसने इस्लाम सिद्धांतों के अनुसार शासन भी नहीं किया था, ठीक है। और इसने इस एक नया निरंकुश स्थान निरंकुश शासन की स्थापना की थी, ठीक है, निरंकुश शासन की स्थापना की थी। साथ ही साथ अलाउद्दीन खिलजी से और कुछ याद रखिएगा कि अलाई दरवाजा, सीरी का किला, हजार खंभा महल, ये सब निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? ठीक है, ये बात कर रहा है यहाँ पे खिलजी वंश, दास वंश और तुगलक वंश और लोधी वंश, ये सब दिल्ली सल्तनत का वंश है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी तुगलक वंश। देखिए अगर हम लोग दास वंश की शुरू से बात करते हैं, देखिए सबसे पहले जो क्रम था वो देख लीजिए। सबसे पहला क्रम था दास, उसके बाद आया था खिलजी, उसके बाद आया था तुगलक, और उसके बाद आया था लोधी वंश। ठीक है, अगर हम बात करते हैं दास वंश की, तो दास वंश शासन कब से कब किया था? 1206 से लेकर 1290 तक। और दास वंश की स्थापक कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्थापना की थी। उसके बाद आता है खिलजी वंश। खिलजी वंश चला था 1290 से लेकर 1320 तक। ठीक है, उसके बाद और इसकी स्थापना किसने की थी? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। उसके बाद आता है तुगलक वंश। तुगलक वंश चला था 1320 से लेकर 1414 तक। इसकी स्थापना की थी गयासुद्दीन तुगलक ने। फिर आता है वंश लोधी वंश। लोधी वंश चला था चौदह सौ इक्यावन से लेकर 1526 तक और इसकी स्थापना की थी बहलोल लोधी ने। क्लियर है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तुगलक वंश। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि जिस समय 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शाह आलम द्वितीय, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। देखिए अगर हम बात करते हैं 1761 में जब पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी तो ये हुई थी किसके किसके बीच? अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। ठीक है, जिसमें अहमद शाह अब्दाली मराठा को हरा दिए थे। अगर हम बात कर लेते हैं पहली लड़ाई की, तो पहली लड़ाई हुई थी 1526 में, बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। अगर पानीपत की दूसरी लड़ाई की बात करते हैं तो ये हुई थी 1556 में, अकबर ने हेमू को हराया था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा गुरु अर्जुन देव, यानी ऑप्शन नंबर डी। और ये जो थे वो सिखों के पांचवें गुरु थे। क्लियर है? और इनसे गुरु अर्जुन देव से ही याद रखिएगा, इन्होंने 1604 ईस्वी में, कब? 1604 ईस्वी में आदि ग्रंथ की रचना की थी। क्लियर है? और फिर जाके 1606 ईस्वी में जहांगीर इनको मृत्युदंड दे दिया था। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे दूसरे ऑप्शंस की कर लेते हैं तो गुरु गोविंद सिंह जो थे वो दसवें और अंतिम गुरु थे और ये स्वयं को सच्चा पातशाह कहते थे। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, सच्चा बादशाह अगर पूछेगा तब आंसर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव, और सच्चा पातशाह पूछेगा तब हो जाएगा आंसर गुरु गोविंद सिंह। क्लियर है? और गुरु गोविंद सिंह ने ही 1699 ईस्वी में बैसाखी के दिन खालसा पंथ की स्थापना भी की थी। चलिए अगर हम बात यहीं पे गुरु हरगोबिंद की कर लेते हैं तो ये सिखों के छठवें गुरु थे और अमृतसर में किलेबंदी का कार्य इन्होंने ही करवाया था। ठीक है, अगर हम बात गुरु तेज बहादुर की कर लेते हैं तो ये सिखों के नौवें गुरु थे और इनसे एक चीज याद रखिएगा, ये इस्लाम स्वीकार नहीं किए थे और इस्लाम स्वीकार नहीं करने के कारण ही औरंगजेब ने इनको मरवा दिया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, ब्लैक होल त्रासदी कहाँ घटी थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कलकत्ता। ठीक है, ब्लैक होल यानी किसको हम लोग बोलते हैं? काल कोठरी। ठीक है, ये हुआ कहाँ था? पश्चिम बंगाल में। कब? 20 जून 1756 को।
ठीक है, ये हुआ क्या था कि इसमें 123 अंग्रेज को, ठीक है, 123 अंग्रेज को एक छोटे से कमरे में कैद कर दिया गया था और ऐसा माना जाता है कि उसके बाद से उसमें से बहुत कम अंग्रेज बचे थे, बाद बाकी सब मर गए थे। चलिए, और इसी को ही ब्लैक होल त्रासदी कहा जाता है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि निम्न में से किस युद्ध ने, किस युद्ध से भारत में फ्रांसीसियों के भाग का निर्णय हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी बॉन्डी बॉस की लड़ाई। और ये हुई कब थी? 1760 में, और इसमें फ्रांसीसियों की पराजय हो गई थी। क्लियर है। चलिए, अगर हम बात यहीं पे और कर लेते हैं बक्सर की लड़ाई की, तो बक्सर की लड़ाई याद रखिएगा 1764 ईस्वी में हुई थी और बक्सर में अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया था, मीर कासिम को हराया था। अगर बात हम लोग पलासी की लड़ाई की कर लेते हैं तो पलासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुई थी और अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया था। क्लियर है। अगर हम बात लोग कर्नाटक युद्ध की कर लेते हैं तो कर्नाटक युद्ध कब हुई थी? 1746 से लेकर 1748 तक कर्नाटक युद्ध चला था। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विवेकानंद सरस्वती, यानी कि विवेकानंद, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगर हम बात करते हैं कि हुआ कब था तो अठारह सौ संतानवे में इन्होंने किया था। अगर हम बात और ऑप्शंस की कर लेते हैं तो दयानंद सरस्वती की अगर बात करते हैं तो दयानंद सरस्वती से याद रखिएगा कि इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। कब किया था? 1875 में। अगर हम लोग बात केशव चंद्र की कर लेते हैं तो केशव चंद्र से याद रखिएगा कि इन्हीं के सहयोग से प्रार्थना समाज की स्थापना हुआ था, इनके सहयोग से ही प्रार्थना समाज की स्थापना हुई थी। अगर हम लोग बात राजा राम मोहन राय की कर लेते हैं तो राजा राम मोहन राय से याद रखिएगा कि इन्होंने ब्राह्म समाज, आत्मीय सभा, वेदांत कॉलेज, ये सब का स्थापना राजा राम मोहन राय ने किया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, बरसों पहले हमने नियति के साथ एक वादा किया था और अब यह वादा पूरा करने का समय आ गया है। यह सब 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात को किसने कहे थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जवाहरलाल नेहरू। मतलब यह पंक्ति किनके द्वारा कही गई थी? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसे भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वल्लभ भाई पटेल, यानी ऑप्शन नंबर ए। देखिए वल्लभ भाई पटेल को भारतीय बिस्मार्क के रूप में क्यों जाना जाता है? देखिए बिस्मार्क थे कौन? बिस्मार्क वो थे जो जर्मनी का एकीकरण किए थे। क्या किए थे? जर्मनी का एकीकरण का श्रेय जाता है बिस्मार्क को। तो जिस प्रकार जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया था, उसी प्रकार सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा भारतीय रियासतों का भारत में सम्मिलन किए जाने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? भारतीय बिस्मार्क कहा जाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन मतलब ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अगर हम लोग बात दादा भाई नौरोजी की कर लेते हैं तो इन्हीं को ही क्या बोला जाता है? Grand old man of India.
क्लियर है? ठीक है। और दादा भाई नौरोजी से और चीज याद रखिएगा कि भारत में सबसे पहले अगर कोई राष्ट्रीय आय का आकलन किया था तो ये दादा भाई नौरोजी नहीं किए थे। ठीक है, साथ ही साथ और याद रखिएगा कि ये ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाले सबसे पहले भारतीय थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, ब्रिटिश इंडियो बागान मालिकों के अत्याचार का वर्णन करने वाला प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण किसने लिखा था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दीन बंधु, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और ये नील बंधु के लेखक जो दीन बंधु थे, और ये जो मतलब कि नील विद्रोह हुआ था वो हुआ कब था? अठारह सौ उनसठ अठारह सौ साठ की बात है कि उस समय हुआ था। इसमें नील के खेती करने वाले के विरुद्ध को प्रदर्शित करने वाला नाटक है ये नील दर्पण। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संघीय। देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संघीय शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, लेकिन अनुच्छेद ध्यान रखिएगा, लेकिन अनुच्छेद एक के तहत, कौन से अनुच्छेद? अनुच्छेद एक के अंतर्गत भारत के राज्यों का संघ घोषित किया गया है, भारत को राज्यों का संघ घोषित किया गया। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी एन राव, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर हम लोग बात संविधान सभा की कर लेते हैं तो संविधान सभा की जो प्रथम बैठक थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, और इसी दिन सर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी सदस्य घोषित कर दिया गया था। लेकिन फिर एक दिन बाद मीटिंग हुई जो 11 दिसंबर 1946 को, इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या बना दिया गया, अस्थायी सदस्य बना गया दिया था। और इसी मीटिंग में, मतलब 11 दिसंबर 1946 वाले मीटिंग में ही बी एन राव को क्या बना दिया गया था, संवैधानिक सलाहकार बना दिया गया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से वह मौलिक अधिकार कौन सा है जिसे डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार संविधान का दिल कहा गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ठीक है, ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार है जो किसमें है, अनुच्छेद 32 की बात कर रहा है, ये अनुच्छेद 32 की बात कर रहा है, और इसी को संविधान का हृदय वो आत्मा कहा गया है डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा। ठीक है, और इसी अनुच्छेद 32 के तहत ही सर्वोच्च न्यायालय, मतलब सुप्रीम कोर्ट, उच्चतम न्यायालय की बात कर रहा है ये, इसी अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जो है वो 5 तरह की रीट जारी कर सकता है। क्लियर है। अब यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा, रीट जारी करने का जो अधिकार होता है वो सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ हाई कोर्ट को भी होता है। सुप्रीम कोर्ट, बस याद रखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 32 के तहत रीट जारी करेगा और जो हाई कोर्ट है वो अनुच्छेद 226 के तहत रीट जारी करेगा। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार अभी भारतीय संविधान द्वारा एक मौलिक अधिकार के रूप में नहीं दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी संपत्ति का अधिकार। देखिए, संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन फिर चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में, इसको हटा दिया गया। और वर्तमान में जो संपत्ति का अधिकार है वो 300 के क के अधीन एक कानूनी अधिकार यानी एक विधिक अधिकार के रूप में रखा गया है। अगर हम लोग बात मौलिक अधिकार की कर लेते हैं तो ये भाग तीन में है, यूएसए के संविधान यानी अमेरिका के संविधान से लिया गया है और अनुच्छेद 12 से 35 के तहत समाहित है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है भारतीय संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये इसका आंसर आप लोग सबको पता होगा। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि आयरलैंड। ठीक है, राज्य की जो नीति निदेशक सिद्धांत है वो आयरलैंड से लिए गए हैं और ये है किसमें? भाग चार में है, याद रखिएगा भाग चार में है। ठीक है, और कितने अनुच्छेद 36 से इक्यावन के बीच में समाहित है। अगर हम बात कर लेते हैं राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत को तो इसको वैधानिक शक्ति नहीं प्राप्त है। ठीक है, ये याद रखिएगा कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत को क्या है, वैधानिक शक्ति नहीं प्राप्त है। अगर हम बात यहीं पे दूसरे ऑप्शन की कर लेते हैं, अगर ब्रिटेन की बात करते हैं तो ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है? एकल नागरिकता, संसाधमक संसाधमक शासन प्रणाली और विधि निर्माण प्रक्रिया, ये तीनों चीज ब्रिटेन से लिया गया है। अगर हम लोग बात यूएसए की कर लेते हैं तो यूएसए से याद रखिएगा कि मौलिक अधिकार, ठीक है, न्यायिक पूर्वावलोकन, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और वित्तीय आपातकाल, ये सब चीज यूएसए के संविधान से लिया गया है। क्लियर है? अगर हम लोग बात यहीं पे कनाडा की कर लेते हैं तो कनाडा से याद रखिएगा संघ एवं राज्य के बीच शक्ति विभाजन और संघात्मक विशेषताएं, ये दोनों चीज कनाडा से लिया गया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि यदि राष्ट्रपति अपने पद से त्यागपत्र देना चाहे तो वो किसे लिखकर ऐसा कर सकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि उपराष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छप्पन के एक के तहत राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंपेगा। तो ये आर्टिकल भी याद रखिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि कौन से आर्टिकल या कौन से अनुच्छेद के तहत। अगर हम बात करते हैं लोकसभा अध्यक्ष की, तो लोकसभा अध्यक्ष अपना लोकसभा उपाध्यक्ष को देगा। और प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो या फिर भारत की मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं तो ये प्रधानमंत्री और भारत का मुख्य न्यायाधीश होगा, ये दोनों अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपेगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला अराजनीतिक राष्ट्रपति कौन था? मतलब जिसका बैकग्राउंड पॉलिटिक्स नहीं था और वो हमारे राष्ट्रपति बने थे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, और ये कब से कब रहे थे? ये 2002 से लेकर 2007 तक इनका टेन्योर था। ठीक है, और इनको याद रखिएगा, एक एपीजे अब्दुल कलाम को ही क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है आम जन का राष्ट्रपति।
आम जन का राष्ट्रपति कहने का मतलब क्या है? पीपुल्स प्रेसिडेंट, पीपुल्स प्रेसिडेंट इनको कहा जाता है। अगर हम लोग बात दूसरे ऑप्शन की कर लेते हैं तो जाकिर हुसैन जो थे वो 67 से लेकर 69 तक रहे हैं, ठीक है। अगर एस राधाकृष्णन की बात करते हैं तो ये 62 से लेकर 67 तक रहे हैं और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात कर लेते हैं तो ये 50 से लेकर 62 तक रहे हैं। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, पूर्व तटीय मैदान का एक अन्य नाम है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कोरोमंडल तटीय मैदान। ठीक है, भारत के पूर्वी तट के फॉल्स डीबी बिंदु से केप कैमेरिन तक के भाग को कोरोमंडल तट कहा जाता है। क्लियर है? और कोंकण, गुजरात मैदान और मालाबार तट का संबंध संबंध सब किससे है? पश्चिमी तट से ही है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय राज्य की तट रेखा सबसे लंबी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश। देखिए यहाँ ऑप्शन में क्या है कि गुजरात नहीं है, अगर गुजरात रहता तो इसका सही आंसर गुजरात होता, ठीक है, लेकिन गुजरात नहीं है तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा। अगर हम भारत की कुल तटीय रेखा की बात करते हैं तो भारत में कुल है पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा टेन डिग्री चैनल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, टेन डिग्री चैनल जो है वो है कहाँ? लिटिल अंडमान और निकोबार द्वीपों के मध्य में स्थित है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, सतपुड़ा और विंध्य के बीच कौन सी नदी बहती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नर्मदा, यानी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगर हम लोग बात करते हैं नर्मदा की तो सतपुड़ा एवं विंध्य श्रृंखला के मध्य पूर्व से पश्चिम की ओर नर्मदा नदी प्रवाहित होती है। ठीक है, नर्मदा को उद्गम स्थान कहाँ है अगर बात कर लेते हैं तो, तो इसका उद्गम स्थान कहाँ है? मैकाल पर्वत। मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से ये निकलती है। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं और फिर इसके बाद ये क्या करती है, अरब सागर में यह नदी अपने मुहाने पर डेल्टा की जगह ज्वार नदमुख बनाती है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध गिर वन कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी गुजरात। ठीक है, भारत के गुजरात राज्य में अवस्थित गिर बायो रिजर्व शेरों के लिए प्राकृतिक, ये शेर के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, गिर पर्वत, गिर वन। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, जीव मंडल आरक्षित क्षेत्रों की पहली परियोजना स्कीम कौन सी थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नीलगिरी जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और ये कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में ये स्थापित किया गया था और ये भारत की पहली जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कैबुल लामजाओ कहाँ पर है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मणिपुर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और इसका क्षेत्रफल कितना है? चालीस किलोमीटर स्क्वायर में है ये।
ये मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में है और ये किसका हिस्सा है? लोकटक झील का। ये लोकटक झील का एक अभिन्न हिस्सा है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, नीली क्रांति यानी ब्लू रेवोल्यूशन संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मछली उत्पादन। अगर हम लोग बात करते हैं दुग्ध उत्पादन, तो दुग्ध उत्पादन से है श्वेत क्रांति। अगर बात करते हैं तेल उत्पादन, तो तेल उत्पादन से है पीली क्रांति। और खाद्यान्न उत्पादन की बात करते हैं तो इससे है हरित क्रांति। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, तरन ताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण है। तो इसका कारण क्या है? प्रकाश का अपवर्तन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, ध्वनि प्रदूषण की यूनिट क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डेसिबल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ध्वनि की तीव्रता को हम लोग डेसिमल में नापते हैं और इसका संक्षेप में इसको क्या लिखते हैं? डी और बी। ठीक है, डी बी लिखते हैं इसको संक्षेप में। देखिए, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रक बोर्ड द्वारा निर्धारक मानकों के अनुसार 45 से लेके 55 डीबी तक शोर क्या है? स्वीकार है। अगर आप 55 से ज़्यादा कर रहे हैं तो वो फिर नहीं कर रहे हैं, मतलब आप ज़्यादा जिसको कह सकते हैं कि ध्वनि प्रदूषण कर रहे हैं। ठीक है, 45 से लेके 55 तक स्वीकार है, लेकिन 55 से ज़्यादा कर रहे हैं तो आप ध्वनि प्रदूषण कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा अगर हम लोग बात करते हैं कि ध्वनि कौन निकालता है, तो सबसे ज़्यादा रॉकेट इंजन जो होता है वो ध्वनि निकालता है, वो होता है 180 से लेके 200 डीबी, यानी 180 से लेके 200 डेसिमल तक रॉकेट इंजन ध्वनि निकालता है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा जड़त्व का नियम, यानी लॉ ऑफ इनर्शिया देता है न्यूटन का पहला गति नियम। ये कहता क्या है? ये कहता यही है कि जब तक आप मोशन में है आप मोशन में बने रहिएगा, जब तक आप रेस्ट में है तो रेस्ट में बने रहिएगा, जब तक कि आप पर कोई बाहरी बल नहीं अप्लाई किया जाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पुरानी किताबों का कागज भूरा रंग किस कारण से हो जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा सेलुलोज के ऑक्सीकरण के कारण, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है, कौन सी अक्रिय गैस यौगिक बना सकती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा जेनॉन। ठीक है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जेनॉन। देखिए अगर हम लोग बात करते हैं जेनॉन की, तो जेनॉन का जो एटॉमिक नंबर है वो कितना है? 54 है। और इसके खोज किसने किया था? बहुत बार एग्जाम में आया, इसका खोज किया था विलियम रैमजे ने। विलियम रैमजे ने जेनॉन का खोज किया था कब? अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, पायराइट पायराइट अयस्क को जलाने से क्या मिलता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड गैस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और इसी वजह से जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस इसको जलाने के बाद मिलता है, इसी के वजह से इस जो पायराइट होता है इसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं? कागज उद्योग में।
कागज उद्योग में और सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में, क्योंकि ये सल्फर गैस निकालता है तो इसीलिए इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड बनाने में इसका उपयोग करते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एड्स के विषाणु किसे नष्ट कर देते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लिम्फोसाइट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, लिम्फोसाइट होता क्या है? लिम्फोसाइट जो टोटल हमारे बॉडी में जो डब्ल्यूबीसी होते हैं उसका 20 से 30% तक लिम्फोसाइट होता है। क्लियर है? और ये करता क्या है लिम्फोसाइट? ये हमारे में एंटीबॉडी प्रोटीन बनाता है, मतलब कहने का मतलब प्रतिरक्षी प्रोटीन बनाता है ये लिम्फोसाइट। क्लियर है? और ये एड्स क्या करता है, जो प्रतिरोधी मतलब एंटीबॉडी जो हमारे बॉडी में क्रिएट करता है उसी को नष्ट कर देता है। क्लियर है? और अगर हम लोग बात करते हैं एड्स का, तो एड्स का फुल फॉर्म क्या है? एड्स का फुल फॉर्म है acquired immune deficiency syndrome. Clear है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, दिल का दौरा किस कारण होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी हृदय में रक्त की आपूर्ति की कमी के कारण दिल का दौरा पड़ता है। ठीक है, देखिए हृदय की मांसपेशियों को कम रक्त पहुंचने या बिल्कुल भी रक्त न पहुंचने की वजह से ही दिल का दौरा पड़ता है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, एलोसोम होते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लिंग गुणसूत्र, यानी जेंडर क्रोमोजोम। ठीक है, मनुष्य में अगर हम बात करते हैं गुणसूत्र की तो कितने जोड़ी होते हैं? तेईस जोड़ी, यानी छियालीस जोड़ी कह सकते हैं। जिसमें से ध्यान रखिएगा ये जो तेईस जोड़ी होता है, मेल और फीमेल की अगर हम लोग बात करते हैं, मेल और फीमेल में बाईस जोड़ी सेम होता है, और ये जो लास्ट वाला जो तेईसवां जोड़ी होता है वही भिन्न होता है। ठीक है, और यही जो भिन्न जो होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एलोसोम बोलते हैं। क्लियर हो गया? मतलब मनुष्य में तेईस जोड़ी पाए जाते हैं, जिसमें कि मेल और फीमेल में बाईस जोड़ी सेम होते हैं, और तेईसवां जोड़ी जो होता है वो डिफरेंट होता है, और जो डिफरेंट होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एलोसोम बोलते हैं। ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि फीमेल में एक्स एक्स है और मेल में एक्स वाई है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, लॉक जा निम्नलिखित में से किस रोग की अंतिम अवस्था है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी टिटनेस की वो अंतिम अवस्था है। ठीक है, अगर हम लोग बात टिटनेस की कर लेते हैं तो जो टिटनेस रोग है वो बैसिल्स, ठीक है, बैसिल्स टिटेनिक नामक जीवाणु द्वारा फैलता है। क्लियर है? और जो अधिकांशतः कहाँ पाया जाता है, कोई भी जो लोहा जंग लगा हुआ रहता है उस पर सबसे ज्यादा पाया जाता है। ठीक है, और इसे व्यक्ति के तंत्रिका तंत्र में संक्रमण फैलना शुरू हो जाता है टिटनेस बीमारी से। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, डार्विन की पुस्तक on the origin of species कब प्रकाशित की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 1859, यानी ऑप्शन नंबर बी। और इसी पुस्तक में, मतलब on the origin of species की ही बात है, इसी पुस्तक में इन्होंने क्या किया था, विकास के सिद्धांत का को प्रतिपादित किया था।
ठीक है, विकास के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी उद्यमी द्वारा विज्ञापन तथा जनसंपर्क पर किया गया खर्च उसके किस प्रकार के व्यय का हिस्सा है। कहने का मतलब है कोई भी आदमी अगर बिजनेस कर रहा है तो उसके जो एडवर्टाइजमेंट में वो खर्च कर रहा है वो किस प्रकार का खर्च का हिस्सा है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मध्यवर्ती उपभोग। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में राष्ट्रीय आय के प्रकलन तैयार किए जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सीएसओ द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, इसी को बोला जाता है सीएसओ, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस। अगर हम लोग बात करते हैं सीएसओ की तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था और इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। और सबसे पहले ये सीएसओ जो था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, कब? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में वो आंकड़ा जारी किया था राष्ट्रीय आय संबंधित। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कहा जाता है कि अच्छा बैंकर वह है जो बंधक और डैश के बीच अंतर जानता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी विनिमय पत्र। ठीक है, अगर हम लोग बात करते हैं विनिमय पत्र की तो विनिमय पत्र एक ऐसा पत्र है जिसका भुगतान क्या होता है, केवल मुद्रा के रूप में होता है। क्लियर है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है, रखो और निकालो निम्न में से किसकी नीति है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी पूंजीवाद की नीति है। ठीक है, रखो और निकालो मतलब कहने का मतलब क्या है, हायर एंड फायर इंग्लिश में। हायर एंड फायर जो है वो किससे, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की नीति है। अगर हम लोग बात करते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें कि कीमत का निर्धारण जो होता है वो सप्लाई और डिमांड के सप्लाई और डिमांड के द्वारा होता है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा तस्लीमा नसरीन, यानी ऑप्शन नंबर बी। और ये है कहाँ की, बांग्लादेश की। ये बांग्लादेशी लेखिका हैं तस्लीमा नसरीन और इन्हीं की पुस्तक है लज्जा। क्लियर है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला भारतीय अध्यक्ष कौन थी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी विजयलक्ष्मी पंडित। और ये कब बनी थी, उन्नीस सौ तिरपन में। विजयलक्ष्मी पंडित उन्नीस सौ तिरपन में संयुक्त राष्ट्र महासभा की अध्यक्ष चुनी गई थी। ठीक है, और ये प्रथम भारतीय तथा प्रथम महिला है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, वॉल स्ट्रीट किसका नाम है। अगर हम लोग वॉल स्ट्रीट की बात कर लेते हैं तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी न्यूयॉर्क का एक स्टॉक एक्सचेंज है। ठीक है, वॉल स्ट्रीट एक मार्ग है जो lower Manhattan New York city USA में है। ठीक है, ये न्यूयॉर्क एक स्टॉक एक्सचेंज का गृह है जो अपनी सूचीबद्ध कंपनियों के बाजार पूंजीकरण के आधार पर दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, विश्व इतिहास में सबसे बड़ा तेल बिखराव कहाँ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी फारस की खाड़ी में। देखिए विश्व इतिहास में सबसे बड़ा जो तेल बिखराव था वो खाड़ी युद्ध के समय उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को हुआ था। कहाँ? यही फारस की खाड़ी में। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, भारत को प्रथम नोबेल पुरस्कार किस विषय के लिए दिया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साहित्य के लिए दिया गया था। और सबसे पहले दिया किसको गया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को। कब? उन्नीस सौ तेरह में। ठीक है, अगर हम लोग बात करते हैं तो एक और नाम याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार से रिलेटेड, अमर्त्य सेन का। ठीक है, इनको उन्नीस सौ अंठानवे में मिला था। किस चीज़ के लिए? अर्थशास्त्र के लिए। एक और नाम याद रखिएगा मैरी, मैरी क्यूरी को। इनको दो भिन्न भिन्न मतलब फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों का नोबेल पुरस्कार मिला है मैरी क्यूरी को। क्लियर है? चलिए, तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक अगर हम आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ जितने लेक्चर्स हैं उसके अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जाके टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।